आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, एक दीर्घवृत्त पर प्रत्येक बिंदु xy के लिए xy से बिंदुओं 2, 0 तथा माइनस टू कॉमा जीरो की दूरियों का योग 8 है, तब x का धनात्मक मान क्या होगा जिससे x, तीन दीर्घवृत्त पर स्थित हो। तो देखो, हम दीर्घवृत्त के लिए एक बेसिकली रिजल्ट जानते हैं कि p इंटू एफ वन, ठीक है, इसका मापांक plus p into F two, इसका मापांक होता है वो ट्वाइस टाइम्स इंटू ए होता है। तो ये बेसिकली क्या होता है कि जब हमारा दीर्घवृत्त का समीकरण x square upon a square plus के y square upon b square equal to one हो, ठीक है, और जब ए ग्रेटर देन बी हो, जब a greater than b, generally हम ए ग्रेटर देन बी लेते हैं, तो बेसिकली एक्स अक्ष हमारा क्या होता है, दीर्घअक्ष होता है। एक्स अक्ष हमारा क्या होता है, और दीर्घअक्ष होता है, ठीक है, ये हम जनरल कंडीशन मानते हैं। पर लेकिन बेसिक कंडीशन ये होती है कि जहां पर हमारी नाभियां स्थित होती हैं वही हमारा बेसिकली दीर्घअक्ष होता है। तो अगर हम फोकल वन, इसको फोकल बोलते हैं, तो जो फोकल वन को टू कॉमा जीरो और फोकल टू अगर माइनस टू कॉमा जीरो मान लें, तो हम देख सकते हैं कि ये दोनों ही जो नाभियां हैं वो हमारी एक्स अक्ष पर स्थित हैं। जब ये दोनों नाभियां हमारी एक्स अक्ष पर स्थित हैं तो बेसिकली एक्स अक्ष ही हमारा क्या होगा, दीर्घ अक्ष होगा। एक्स अक्ष ही हमारा बेसिकली दीर्घ अक्ष होगा, ठीक है। जब एक्स अक्ष दीर्घ अक्ष हो गया तो वाई अक्ष हमारा लघु अक्ष हो जाएगा। तो फिर बेसिकली ये अपना रिजल्ट लागू हो जाएगा x square upon a square plus y square upon b square, और ये अपना फोकल वन और फोकल टू। तो ये रिजल्ट होता है कि कोई सा भी दीर्घवृत्त पर अगर कोई बिंदु हो तो उसकी पहली नाभि से दूरी प्लस दूसरी नाभि से दूरी का योग सदैव दीर्घ अक्ष की लंबाई के बराबर होता है। तो यहां से हम कह सकते हैं कि टू ए इक्वल टू हमें मिल जाएगा एट, तो ए इक्वल टू हमें मिल जाएगा फोर, ठीक है, ए इक्वल टू फोर, तो ए स्क्वायर का मान हमें कितना मिल जाएगा, सोलह मिल जाएगा, ठीक है। और बेसिकली नाभि के निर्देशांक क्या होते हैं, नाभि के निर्देशांक हमारे ए ई कॉमा जीरो होते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि F one A A E comma zero, तो बेसिकली यहाँ से हमें ए ई का मान कितना दे रखा है, टू दे रखा है। ए का मान जब चार रखेंगे तो ई का मान कितना मिल जाएगा, वन बाई टू मिल जाएगा। अब हम जानते हैं बी स्क्वायर का मान कैसे निकालें, तो इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है b square equal to a square one minus के ई स्क्वायर। तो बेसिकली ए स्क्वायर का मान रख दो सोलह और वन माइनस के वन बाई फोर, तो ये हमें कितना मिल जाएगा, सोलह इंटू तीन बटे चार, यानी बेसिकली कितना, बारह मिल जाएगा। तो अब जो हमारा दीर्घवृत्त का समीकरण है वो क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन सोलह प्लस वाई स्क्वायर अपॉन बारह इक्वल टू वन। अब हमें क्या करना था, बेसिकली हमें x कोमा तीन जो बिंदु था वो दीर्घवृत्त पर स्थित था और हमें x का धनात्मक मान बताना था जिससे ये बिंदु इस पर स्थित हो। तो एक्स स्क्वायर अपॉन सोलह, जब तीन का होल स्क्वायर करेंगे तो नौ अपॉन बारह तो बेसिकली वन माइनस के नौ अपॉन बारह तो ये कितना मिल जाएगा? तीन बटे बारह मिल जाएगा, ठीक है? तो ये एक बटे चार मिल जाएगा तो एक्स स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा? चार आ जाएगा तो यहाँ से x का मान बेसिकली कितना आ जाएगा? एक्स स्क्वायर की वैल्यू जब चार आएगी, बारह माइनस नौ तीन तीन बटे बारह, एक बटे चार, एक बटे चार तो सोलह बटे चार चार हो जाएगा तो x का मान प्लस माइनस के दो तो हमें तो ओनली x का धनात्मक मान निकालना था, यानी x greater than zero calculate करना था तो यहाँ से हमें x इक्वल टू टू मिल जाएगा। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।